नमस्कार दोस्तों, lock up reality show के बाद मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि nisha rawal के बाद में जो कि अब एक बार फिर से तीसरे नाम की चर्चा हो चुकी है, जो कि Shehnaaz Gill देखने को मिलेंगी lock Upp में। जी हाँ दोस्तों, कंग-, kangana ranaut जो कि Ekta Kapoor के reality show जो कि 72 दिनों का ये शो होने जा रहा है, kangana ranaut जेलर का इसमें एक किरदार निभा रही हैं, जिसमें कि कुछ घर वाले जो कि जो कैदी होते हैं उनके बीच में एक तगड़ा मुकाबला होने जा रहा है। आप लोगों को बताना चाहता हूं, सोनू सूद ने हाल ही में ही इसके बारे में बताया था कि उर्फी जावेद भी <coughs> इसमें बनी हुई हैं और Shehnaaz Gill की एंट्री हुई है। Shehnaaz Gill की एंट्री के बाद में अब लोग एक बार फिर से चर्चाओं का विषय बने हुए हैं, क्योंकि kangana ranaut इतनी ज़्यादा खतरनाक लेडी और जेलर साबित होने जा रही हैं lock up reality show में कि जिसको Ekta Kapoor ने पहले से ही kangana ranaut को रखा है, क्योंकि क-, kangana ranaut एक ऐसी सेलिब्रिटी हैं, ऐसी अभिनेत्री हैं, ऐसे, अ, फिल्म इंडस्ट्री की एक्टर्स हैं जो कि जिनका व्यवहार वाकई में काफ़ी एकदम अलग ही है। और जिस तरीक़ा से nisha rawal के बाद में अब जो चर्चा आ रहा है वो आ रहा है Shehnaaz Gill का, जो कि अब kangana ranaut के गुस्से की शिकार होती हुई दिखाई देने वाली हैं। kangana ranaut अक्सर देखा गया है अपने गुस्सों के लिए, लेकिन Shehnaaz Gill बिग बॉस का सफ़र भी तय कर चुकी हैं, क्योंकि बिग बॉस में वो 13 में भी नज़र आई थी और आज के टाइम में देखा जाए तो पंजाबी इंडस्ट्री की ठीक-ठाक टॉप एक्ट्रेस में से गिनी जाती हैं Shehnaaz Gill। Shehnaaz Gill अब kangana ranaut के आने वाले शो यानी lock Upp में नज़र आने वाली हैं और लोगों को एंटरटेनमेंट करती हुई भी काफ़ी नज़र आएंगी। अभी तक, अ, आपने देख ही लिया होगा कि किस किस की एंट्री हो रही है, क्योंकि निशा की एंट्री फ़िलहाल हो चुकी है और Shehnaaz Gill की एंट्री अब हो रही है। लेकिन दोस्तों तीसरे प्रोमो में आप लोगों के सामने देखना होगा कि आखिरकार कितने दिलचस्प होने वाला है। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करके आप लोग मेरे को ज़रूर बताइए। Thank you so much.